हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विनीता। स्वागत है आपका मेरे चैनल VINITA'S SWEET HOME RASOI में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे tasty and healthy restaurant style tomato soup, जो कि ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा है ना बहुत ज़्यादा पतला है। कंसिस्टेंसी आप देख पा रहे हैं। और इसे बनाने में हार्डली 15 से 20 मिनट का टाइम लगता है और टेस्ट ऐसा कि अगर एक बार आपने घर में बना लिया ना, आप बाहर का खाना बिल्कुल भूल जाएंगे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, recipe स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक टाइम पर पहुंचे। तो फिर चलिए इस टेस्टी और हेल्दी सूप को बनाना बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए यहाँ मैंने लिए हैं 7 से 8 रेड टमाटर। टमाटर आप कोई भी ले सकते हैं, देसी ले सकते हैं, हाइब्रिड ले सकते हैं, लेकिन हाँ बिल्कुल रेड और पके हुए होने चाहिए। तो इन टमाटर को मैंने इस तरीके से रफली चॉप कर लिया है। अब हमने एक कढ़ाई में 2 टेबल स्पून बटर डाल दिया है। बटर बहुत जल्दी जल जाता है तो इसको हम बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे। और इसमें थोड़ा सा बटर जले ना, साथ में थोड़ा सा ऑयल डाला है, बहुत ही थोड़ा सा ऑयल, ताकि बटर है ना हमारा जले ना। और साथ में मैंने कुछ मसाले डाल दिए हैं यहाँ, 7 से 8 काली मिर्च, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी और एक तेज पत्ता डाल दिया है। इसके साथ में ही मैंने डाल दिया है 3 लहसुन और 1 इंच अदरक का टुकड़ा, जिन्हें मैंने रफली चॉप कर लिया है। इसको 15 से 20 सेकंड तक बस ऐसे ही चलाना है, इसको कलर चेंज नहीं करेंगे हम। और इसके साथ में ही हमने जो टमाटर कट किए थे ना वो डाल देंगे और इनको अच्छे से मिक्स करके हमने सॉफ्ट होने तक पकाना है। टमाटर हमने पके हुए लिए हैं तो और अच्छे से चॉप भी किए हुए हैं तो फटाफट से गल जाएंगे। और इसको गलने के लिए मैंने इसमें साथ में ही नमक भी डाल दिया था। यहाँ मैंने 1.5 चम्मच नमक डाला है, छोटा चम्मच, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और साथ ही बढ़िया से कलर के लिए और टेस्ट के लिए मैंने इसमें आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च भी डाली है। तो आप देख पा रहे हैं टमाटर ना हमारा एकदम से पक गया है। और अब हम, अ, स्पून के बैक साइड से इस तरीके से इसको हल्का सा प्रेस करते जाएंगे ताकि जो टमाटर जो पका हुआ है इसका एक अच्छा सा पेस्ट बन जाएगा। अदरक लहसुन भी उसमें अच्छे से मैश हो जाएंगे। इनका फ्लेवर जो है बहुत अच्छे से निकल के बाहर आएगा सभी मसालों का, अदरक लहसुन। तो देखिए इस तरीके से बिल्कुल अच्छे से पक चुका है। एक पेस्ट आप देख पा रहे हैं ना तैयार हो चुका है, बिल्कुल गले हुए हैं। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ मैं लगभग 2 कप पानी डालूंगी। 2 कप पानी मतलब लगभग आधा लीटर पानी इसमें मैंने ऐड किया हुआ है। अब पानी डालने के बाद भी हम इसे अच्छे से पकाएंगे। तो देखिए इसमें उबाल आना स्टार्ट हो गया। इसको मैं 2 से 3 मिनट तक अच्छे से ऐसे ही पकाऊंगी, 3 से 4 मिनट तक। सारे जो फ्लेवर्स है ना ये पानी एब्सॉर्ब कर लेगा अपने अंदर। तो अब हम इसको छान लेंगे।
देखिए मैं स्पून की हेल्प से इस तरीके से दबाते हुए इसको छान रही हूँ। छानने के बाद इसमें सिर्फ छिलका और टमाटर के बीज बचेंगे। मैंने इसको मिक्सी में नहीं पीसा है। मिक्सी में पीसने से क्या होगा ना, इसके बीज भी पिस जाएँगे और बीज का जो टेस्ट है ना थोड़ा सा चेंज हो जाता है इसका। तो अब हम इसको वापस पकाएंगे इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट करने के लिए और इसमें थोड़ा सा फ्लेवर और इन्हेंस करने के लिए। तो जब तक ये गर्म हो रहा है तब तक मैंने यहाँ दो छोटे चम्मच CORNFLOUR लिया है। इसमें मैं ठंडा पानी डाल के इसका एक पेस्ट बना लूँगी। पानी हमेशा CORNFLOUR में ठंडा ही यूज़ कीजिएगा, नहीं तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे। देखिए गर्म हो चुका है। अब हम इसका टेस्ट इन्हेंस करने के लिए इसमें मैंने दो छोटे चम्मच चीनी डाल दिए हैं। इससे इसमें हल्की सी एक मिठास आ जाएगी। रेस्टोरेंट में जैसे हल्का सा खट्टा मीठा होता है ना, उस टाइप से, क्योंकि टमाटर में हल्की सी खटास होती है। अब मैंने यहाँ इसमें एक टेबल स्पून केचप डाल दिया है, TOMATO KETCHUP। इससे होगा कि इसमें इसमें बढ़िया सा कलर आ जाएगा, टेस्ट आ जाएगा, साथ ही हमारा जो सूप है ना उसमें एक शाइन आ जाएगी एकदम रेस्टोरेंट वाली। तो कलर आप देख पा रहे हैं ना, मैंने पके हुए टमाटर लिए हैं, चीनी से भी इसका कलर मेंटेन रहता है और केचप से भी कलर मेंटेन है। तो अब इसकी कंसिस्टेंसी भी मेंटेन कर लेते हैं। इसमें मैं धीरे-धीरे करके जो मैंने CORNFLOUR का पेस्ट बनाया था ना, वो मैं धीरे-धीरे करके इसमें ऐड करूँगी, जिससे कि इसकी कंसिस्टेंसी भी एकदम परफेक्ट हो जाएगी, वही रेस्टोरेंट स्टाइल वाली। तो देखिए मैंने धीरे-धीरे करके सारा डाल दिया है और देखिए आप इसकी कंसिस्टेंसी देख पा रहे हैं, दो से तीन मिनट में एकदम परफेक्ट हो गई है। बस इससे ज़्यादा हमें गाढ़ा नहीं चाहिए। इसको दो से तीन मिनट तक हमने अच्छे से पकाया है। अब हम इसको करेंगे सर्व। तो यहाँ मैंने अपना सूप डाला है बोल्स में। देखिए एकदम कंसिस्टेंसी आप देख पा रहे हैं ना, और कलर भी हमने कोई कलर वगैरह इसमें ऐड नहीं किया, लेकिन कलर भी हमारा कितना परफेक्ट आया है केचप की वजह से, चीनी की वजह से और पके हुए जो हमने टमाटर लिए हैं उनकी वजह से। तो देखा फ्रेंड्स आपने, इसको बनाना कितना इजी है और टाइम भी बहुत ज़्यादा नहीं लगा है। तो अब हम इसको थोड़ा सा गार्निश करेंगे। गार्निश करने के लिए मैं यहाँ मैंने क्रीम ली है और साथ ही डाल दिए हैं मैंने क्रूटॉन्स ब्रेड के। ये मैंने ब्रेड को ड्राई रोस्ट किया हुआ है टोस्टर में। मैंने नॉर्मली क्रूटॉन्स जो होते हैं वो डीप फ्राई ब्रेड होती है, बट वो नुकसान करती है, तो मैंने यहाँ ड्राई रोस्ट किया हुआ है। अब मैं इसको धनिया पत्ती से गार्निश कर देती हूँ। तो देखिए कितना टेस्टी लग रहा है। प्लीज़ इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। Thank you.